हेलो दोस्तों, हमारे चनल में आपको स्वागत है, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि आप लोगों की काफी कमेंट आये थे कि लाउंडरी बिजनेस में या घर में स्टार्च हम कैसे बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप लाउंडरी का बिजनेस कर रहे हैं, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप घर में या लाउंडरी बिजनेस में, अपने सौप में या अपने वर्कशाप में इस्टार्च कैसे त्यार कर सकते हैं मैनुली और आप उसको किस तरीके से प्रयोग कर सकते हैं, तथा ये इस्टार्च बहुत ही खास होता है क्योंकि इसमें जो इस्टार्च की इस्टेंट होती है बहुत तगड़ी होती है और इसको आप अपने हिसाफ से कड़ा, नार्मल या हलका इस्टार्च लगा सकते हैं, तो चलिए सुरू करते हैं हेलो दोस्तों, तो इसके लिए आपको चाहिए एक पतिला जैजमेने ले लिया है, आपको जितना स्टार्च बनाना है उतना पानी ले लिजे और पानी को पुरा उबाल आने तक गरम करेंगे और आई मैं बैताता हूँ, आपको किस चीज से स्टार्च बनेगा, आप इधर देख सकते हैं, यह है कौन स्टार्च, जो मार्केट में बेवहारिक भास्रा में इसको हम अरा रोट पाउडर बोलते हैं, और यह पर्चून की दुकान पे या पंसारी की दुकान पे बड़े आराम से मिल जाता है, तथा इसका प्राइज तकरिबन 35 रुपे से लेकर 60 रुपे प्रतिक किलोग्राम का होता है, अब इसमें आपको देखना है कि आपको कितने कपड़े स्टार्च करने हैं, इसका रेश्यो यह है, यह से मैंने चमच लिया है, अगर आपको दो कपड़े करने हैं, तो आपको तीन चमच इसमें आपको लेना है, साधे पानी में, दूसरे बावल में, तब तक पानी हमारा गरम हो रहा है, और हम इसको क्या करेंगे, इसको साधे, मतलब ठंडे पानी में, इसको हम अराम से घूल बना लेंगे, क्योंकि बहुत चिकना होता है, और अगर आप इसको डारेक्ट गरम पानी में डालेंगे तो यह जो है पुरी तरी से घूल नहीं पाएगा तो आप देख रखते हैं थंडे पानी में आप इसको मिला सकते हैं तो आप देखेंगे एक हलका सा आफ वाइट दूद के कलर का यह हो जाएगा यह दूद के कलर जैसा हो गया अगर आपको और लेना है तो आप इसके हिसाब से और इसटार्च इसमें एड कर सकते हैं मैंने चार चमच इसमें स्टार्ज एड़ किया और इसको मैंने पुरा देखिए ऐसे से आप उठा के घोलेंगे ते अराम से घूल जाएगा लेकिन आप कभी भी डारेक्ली कौन स्टार्ज को इस गरम पानी में डारेक्ली नहीं डालिएगा क्योंकि अगर डालते हैं फिर वो इकठा से हो जाएगा वो गूलेगा नहीं लेकिन आप इस तरीके से आपने गरम कर दिया जैसे इसमें गुबाल आ जाए या आने वाला हो तो आप इसको डारेक्ली इसको आप इस्टिट करते रहें जब तक आप इसको इसमें डालते नहीं है नहीं तो यह छोड़ देंगे तो यह नीचे बड़े रान से बैठ जाता है अब देखिए में इसमें कर दिया अब देखिए पानी देखिए लगबग उबाल आने वाला है अब हम इसको क्या करेंगे इसको इसमें आयड कर देंगे और फिर आप इसको स्थारच बनने के बाद से जालने के बाद से आपने मिक्स कर दिया तो आप एक चम्मच ले लीजिए या कोई बड़ा वरतन जिसे आपका हाथ न जले आप हलका फाद देरे इसको आप घूमाते रहें तो आप देखेंगे जैसे अब हम इसमें उबाल आने लगे तो इसको कुछ समय तक हमको आपको इसमें इस्टेद करना है आप देखेंगे कि इधरे ये थिक होने लगेगा यह आपके उपर डिपेंड करता है कि आपको कितना थिक बनाना है मुझे थोड़े कपड़े बनाने थे थोड़े कपड़े के लिए इसलिए मैंने हलका सा इस्टार्च लिया है जबकि यह पूरी तरह से ग्रे कलर का हो जाए तो कुछ दिर तक इसको उबाल लेजिए उबालने के बाद से आप इसको गैस को बन कर सकते है या अपने चुले को बन कर सकते है तो आप इसको बन करने के बाद से आप देखेंगे कि इसमें तकरिबन इस तरह का हलका सा थिकनेस हो गया है और सीफलक है और इसको हम कुछ समय के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए. उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि उसके बाद जैसे कुछ ठंडा हो जाएगा आप इसको थ्वासा फिल्टर कर सकते हैं क्योंकि आपको यह न लगए कि इसमें कुछ असुद्धी हो तो आपके कपड़े में चिपक सकता है तो मैंने जितनी जरुत है उतना मैंने इस्टार्स को चान लिया है आप इसका कलर द कंडा हो गया है तो हमने इसको एक बकेट में डाल लिया है लेकिन अभी यह काफी ठीक है तो अपने आप सकता है कर नुसार हम इसमें चाहें तो नार्मल थवा था था ठंडा पानी मिला सकते हैं इसको डाइलूट करने के लिए हमने थवासा पानी मिला लिया है और इसको भ कपड़ा है कि पैजामा बोलते हैं जिसको और उसके बाद से हम इसको तरीके से गोहल देंगे कर दो कि जादा कुछ में करना नहीं है आपको कपड़ें पुईतर से विए मेरे एक ही कपड़ा है इसलिए मैंने कमी स्टार्च लिया कि उसके बाद से कि आप इसको निचोड सकते हैं कि यह दिखिए में कपड़ा इसमें पानी ना रह जाए तो रहेगा तो इस्टार्च वहां पे कठा हो जाएगा अब देखिए यह कपड़ा स्टार्च इसमें लग चुका है अब इसको हम धूप में सुखा देंगे और इस तरह किसे आप अपने कपड़ों में स्टार्च लागा सकते हैं तो आज की वीडियो में बैस इतना ही है जब यह सूख जाएगा तो अग नेक्स वीडियो में बत आते हैं जिसकी कुछ प्रक्रिया है जिसके अतात आप जान पाएंगे कि स्टार्च की हुए कपड़ों को कैसे प्रिस्ट कर सकते हैं तो तब तक के लिए दोस्तों धन्यबाद आप हमारे वीडियो देख रहे हैं अगर आपको लाब हो रहा तो जरू सब्सक्राइब करें और सेयर करें थैंक यू बेरी मच